जय हिंद बच्चों, आज हम P-BLOCK के तत्वों जिसमें बोरान परिवार और कार्बन परिवार का अध्ययन करेंगे। जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं, आवर्त सारणी में 118 तत्व होते हैं। इन 118 तत्वों को चार ब्लॉक में S block, P block, D block और एफ ब्लॉक में वर्गीकृत किया गया है। आवर्त सारणी में P-BLOCK में छह समूह होते हैं, यह 13 से लगाकर 18 तक होते हैं। इन छह समूह के प्रथम तत्व boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine तथा हीलियम है। तेरहवें समूह अर्थात बोरान परिवार और चौदहवें समूह अर्थात कार्बन परिवार में बोरान परिवार में बोरान, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम ये पांच तत्व होते हैं। चौदहवें समूह में पांच तत्व कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड होते हैं। तेरहवें समूह में बोरान एक अधातु है, जबकि सभी हमारी धातुएं होती हैं। चौदहवें ग्रुप में कार्बन अधातु है, सिलिकॉन, जर्मेनियम उपधातु है और टिन और लेड धातुएं होती हैं। ग्रुप तेरह और ग्रुप चौदह के अब हम गुणों का अध्ययन करेंगे। हमारा पहला गुण है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, जिसको हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बोलते हैं। तेरहवें समूह के सामान्य बाह्यतम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P one होता है। जैसे बोरॉन, बोरॉन का अगर देखें तो one S two, two S two, two P one होता है। उसी प्रकार से चौदहवें ग्रुप में भी इसका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P two होता है, जिससे carbon one S two, two S two, two P two होता है। उसी प्रकार हम दूसरी प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं, परमाणु त्रिज्या। परमाणु त्रिज्या में हम देखते हैं आवर्त सारणी में तेरहवें समूह में ऊपर से नीचे जाने पर प्रत्येक तत्व में इलेक्ट्रॉनिक कोश जुड़ता है, जिसके परिणाम स्वरूप समूह में ऊपर से नीचे आने पर परमाणु त्रिज्या बढ़ती है। लेकिन बाह्य इलेक्ट्रॉन पर दुर्बल परिरक्षण प्रभाव के कारण गैलियम की परमाणविक त्रिज्या एल्यूमिनियम की तुलना में कम होती है। अब उसी प्रकार से चौदहवें ग्रुप समूह के तत्वों में सामान्य रूप से परमाणुवीय त्रिज्या बढ़ती है। दूसरा होता है हमारा आयनन एंथैल्पी। आयनन एंथैल्पी सामान्य रूप से ऊपर से नीचे आने पर घटती है, बोरोन से एल्यूमिनियम तक लगातार घटती है, लेकिन बाद में अनियमित रूप से बढ़ती है। समूह चौदहवें में कार्बन से टिन तक घटती है, लेकिन लेड की बढ़ती है। यह इसलिए होता है क्योंकि यह परिरक्षण प्रभाव उत्पन्न होता है। हमारा अगला गुण विद्युत ऋणात्मकता अर्थात इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है। तेरहवें समूह के तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता का मान ऊपर से नीचे आने पर घटता है, अर्थात बोरोन से एल्यूमिनियम तक घटता है, तत्पश्चात आंशिक वृद्धि होती है। ऐसा परमाणुवीय आकार में अनियमित वृद्धि होने के कारण होता है।
चौदहवें समूह के तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता तेरहवें समूह से अधिक होती है तथा समूह में ऊपर से नीचे जाने पर कार्बन से सिलिकॉन तक बढ़ती है तथा सिलिकॉन से लेड तक तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता का मान लगभग समान होता है। अब हम भौतिक गुणों के बारे में अध्ययन करेंगे। भौतिक गुण में पहला हमारा भौतिक अवस्था। तेरहवें समूह में बोरॉन काले रंग की ठोस अधातु है, जबकि बाकी सदस्य मुलायम धातु होती हैं। इसी में तेरहवें समूह में गलनांक और क्वथनांक की बात करें तो तेरहवें समूह में सबसे पहले बोरान। बोरान जालक संरचना के कारण बोरान का गलनांक उच्च होता है तथा गैलियम का गलनांक बहुत कम होता है। यह गर्मियों के दिनों में द्रव अवस्था में भी पाया जा सकता है। उसी प्रकार समूह चौदह के सभी तत्व ठोस होते हैं। कार्बन सिलिकॉन अधातु होती है, जर्मेनियम उपधातु होती है और टिन लेड धातुएं होती है। समूह तेरह और समूह चौदह के तत्वों में रासायनिक गुणधर्मों का अध्ययन करेंगे। रासायनिक गुणधर्म में पहला हम रासायनिक अभिक्रिया देखेंगे जो वायु के साथ में अभिक्रियाशीलता है। तो तेरहवें समूह के बोरान क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय दोनों रूपों में पाया जाता है। क्रिस्टलीय रूप ये वायु के साथ में अभिक्रिया नहीं करता, लेकिन अक्रिस्टलीय रूप में वायु के साथ में क्रियाशीलता ये ऑक्साइड बनाता है। ऑक्साइड किस तरह से बनाता है? फोर बोरोन ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया करके बोरोन ऑक्साइड बनाता है। उसी प्रकार से तेरहवें समूह के सभी तत्व बोरोन ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और सभी ऑक्साइड बनाते हैं। इनकी प्रकृति एम टू ओ थ्री प्रकार की होती है। उसी प्रकार के चौदहवें ग्रुप के सभी तत्व हैं वह भी ऑक्साइड बनाते हैं। जैसे चौदहवें ग्रुप तत्व हैं कार्बन, जो ऑक्सीजन के साथ में क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। चौदहवें ग्रुप के सभी तत्व ऑक्साइड बनाते हैं, यह डाइऑक्साइड होता है, ई ओ टू डाइऑक्साइड होता है। कार्बन डाइऑक्साइड, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, इस तरीके के सभी डाइऑक्साइड बनाते हैं। अब हम हेलोजन के साथ में अभिक्रिया देखेंगे। हेलोजन के साथ में अभिक्रिया करेंगे। तेरहवें समूह के तत्व हेलोजन के साथ में अभिक्रिया करके ट्राई हेलाइड बनाते हैं। जैसे उदाहरण, बोरोन क्लोरीन से अभिक्रिया करके बोरोन ट्राई हेलाइड बनाता है। उसी प्रकार चौदहवें समूह के तत्व भी एम एक्स टू तथा M X four, M X four प्रकृति के हेलाइड बनाते हैं। अब हम बोरान एवं कार्बन परिवार की प्रवृत्ति और उनका असंगत व्यवहार पढ़ेंगे। क्यों बोरान और कार्बन परिवार अपने ही सदस्यों से असंगत व्यवहार प्रदर्शित करता है?
तो इसका चार कारण हुए। पहला कारण है कि कार्बन की त्रिज्या, परमाणुवीय त्रिज्या एवं आयनिक त्रिज्या छोटी होती है। दूसरा कारण होता है आयनन ऊर्जा का मान उच्च होता है। तीसरा होता है डी कक्षकों की अनुपस्थिति होती है। और चौथा होता है कि विद्युत ऋणात्मकता का मान उच्च होता है। इन चार कारणों से बोरान एवं कार्बन अपने ही सदस्य के तत्वों के साथ असंगत व्यवहार प्रदर्शित करता है। अब हम बोरान के कुछ महत्वपूर्ण यौगिकों के बारे में अध्ययन करेंगे। बोरान के कुछ महत्वपूर्ण यौगिक बोरेक्स, आर्थोबोरिक अम्ल और डाइबोरेन है। बोरेक्स, बोरेक्स का सूत्र N A two B four O seven ten H two O होता है। यह बोरोन का महत्वपूर्ण यौगिक है और यह श्वेत रंग का क्रिस्टलीय ठोस होता है। गर्म किए जाने पर बोरेक्स पहले जल के अणुओं का निष्कासन करता है, फिर कांच के समान पारदर्शी ठोस बोरेक्स मनका या बोरेक्स बीड कहते हैं में परिवर्तित हो जाता है, जैसा आप समीकरण में देख सकते हैं। अब संक्रमण तत्वों की पहचान के लिए बोरेक्स बीड टेस्ट या बोरेक्स मनका परीक्षण प्रयोगशाला में किया जाता है। उदाहरण के लिए बोरेक्स को कोबाल्ट के साथ बुनसन बर्नर पर गर्म किया जाता है तो वह नीले रंग की ज्वाला के साथ परीक्षण देता है। हमारा अगला बोरोन का हाइड्राइड डाइबोरेन है, जिसका सूत्र बी टू ओ सिक्स होता है। बोरोन का ज्ञात सरलतम हाइड्राइड है। इसे डाइएथिल ईथर की उपस्थिति में बोरोन ट्राइफ्लोराइड के साथ लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ अभिक्रिया करके बनाया जाता है। की संरचना यदि हम देखें डाइबोरेन की, तो चार हाइड्रोजन दो बोरोन के साथ आधार तल में उपस्थित रहते हैं। यह चारों हाइड्रोजन द्विकेंद्रीय द्वि इलेक्ट्रॉन बंध बनाते हैं, जबकि दो बोरोन से हाइड्राइड ऊपर और नीचे सेतु बंध द्वारा जुड़े होते हैं। यह त्रिकेंद्रीय द्वि इलेक्ट्रॉन बंध बनाते हैं। सेतु बंध में बोरोन हाइड्रोजन की बंध लंबाई 134 पिकोमीटर होती है, जबकि बोरोन हाइड्रोजन सिरे वाले पर 119 पिकोमीटर की होती है। इस तरह से यह एक जालक का निर्माण करता है। अब हम आर्थोबोरिक अम्ल, जिसका रासायनिक सूत्र एच थ्री बी ओ थ्री होता है, यह एक श्वेत क्रिस्टलीय ठोस होता है जिसका साबुनी स्पर्श होता है। यह जल में अल्प विलय परंतु गर्म जल में पूर्ण विलय होता है। इसकी संरचना देखें तो इसकी संरचना परती होती है, जहां बी ओ थ्री की इकाइयों में हाइड्रोजन बंध से जुड़ी होती है। अब हम कार्बन के यौगिकों के बारे में अध्ययन करेंगे। कार्बन के यौगिकों के अध्ययन से पहले हम कार्बन के अपरूप को समझते हैं। कार्बन के मुख्य रूप से दो अपरूप होते हैं, हीरा और ग्रेफाइट। लेकिन उन्नीस सौ पचासी में कार्बन के एक अन्य यौगिक जिसको फ्लोरीन कहते हैं, इसकी खोज हुई और इसके लिए उन्नीस सौ छियानवे में नोबेल पुरस्कार भी प्रदान किया गया। पहला यौगिक होता है हमारा कार्बन का अपरूप हीरा। हीरा एक क्रिस्टलीय जालक होता है जिसमें sp3 संकरण होता है। कार्बन कार्बन के रूप में चतुष्फलकीय ज्यामिति होती है। एक कार्बन अन्य चार कार्बन के साथ में चतुष्फलकीय ज्यामिति से जुड़ा रहता है। इसमें कार्बन कार्बन के मध्य एक सौ चौवन पिकोमीटर की लंबाई होती है। यह एक थ्री डायमेंशनल मतलब त्रिविमीय आकृति प्रदान करता है। हीरा पृथ्वी पर पाए जाने वाला सर्वाधिक ठोस पदार्थ है क्योंकि यह एक जालक का निर्माण करता है। इस प्रकार इसका उपयोग धार तेज करने वाले यौगिकों के रूप में किया जाता है क्योंकि इनमें सहसंयोजक बंध उपस्थित होता है। सहसंयोजक बंध को तोड़ना आसान नहीं होता। अब हम कार्बन का अन्य अपरूप ग्रेफाइट का अध्ययन करते हैं। ग्रेफाइट परतीय संरचना होती है, मतलब लेयर्ड स्ट्रक्चर होती है। ये परत वैन डर वाल बल द्वारा जुड़ी रहती है। दोनों परत के मध्य की लंबाई 340 पिकोमीटर होती है। प्रत्येक परत में कार्बन परमाणु हेक्सागोनल रिंग अर्थात षटकोणीय संरचना के रूप में व्यवस्थित होते हैं, जिसमें कार्बन कार्बन बंध लंबाई 141.5 पिकोमीटर होती है। हेक्सागोनल रिंग अर्थात षटकोणीय में प्रत्येक कार्बन परमाणु sp2 संकरित रहता है। संपूर्ण परत में इलेक्ट्रॉन विस्थानीकृत होता है अर्थात इलेक्ट्रॉन गतिशील होते हैं, तो इस कारण ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। ग्रेफाइट का उपयोग हम शुष्क स्नेहक के रूप में करते हैं। क्यों? क्योंकि यह चिकना होता है और इसकी परतें होती है जो फिसलन के रूप में कार्य करती है। अब हम कार्बन का तीसरा अपरूप फुलरीन्स के बारे में अध्ययन करेंगे। फुलरीन्स जिसको हम बकी बॉल के नाम से भी जानते हैं, यह हीलियम, आर्गन जैसे अक्रिय गैस की उपस्थिति में जब ग्रेफाइट को विद्युत आर्क के साथ में गर्म किया जाता है तब फुलरीन का निर्माण होता है। यह कार्बन 16 और कार्बन 17 के रूप में पाया जाता है। फुलरीन शुद्धतम रूप होता है कार्बन का, क्योंकि इसमें कोई भी झूलता बंद नहीं पाया जाता है, इसलिए इसको बकमिनिस्टर फुलरीन्स भी कहा जाता है। इसमें 6 सदस्यीय 20 वलय तथा 5 सदस्यीय 12 वलय उपस्थित रहते हैं। इसमें एक कार्बन तीन अन्य कार्बन के साथ में बंध बनाता है और एक बंध इसमें स्वतंत्र होता है जो विस्थानीकृत होता है।
इसमें कार्बन कार्बन के मध्य डबल बॉन्ड और कार्बन कार्बन के मध्य ट्रिपल बॉन्ड दोनों पाए जाते हैं। कार्बन कार्बन के बंध मध्य डबल बॉन्ड जिसकी लंबाई 143.5 पिकोमीटर होती है, इसको हम बकी बॉल के नाम से भी जानते हैं, जिस तरह से आप इस, इस आकृति में देख सकते हैं। अब हम कार्बन के यौगिकों के बारे में अध्ययन करेंगे। कार्बन के दो यौगिक मुख्य रूप से होते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड एवं कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड को जब हम देखें तो कार्बन डाइऑक्साइड में वायु की अधिकता में जब कार्बन का कार्बयुक्त ईंधन के रूप में दहन किया जाता है तब कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण होता है। जैसे कार्बन का जब हम ऑक्सीजन के साथ में अभिक्रिया कराते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड का प्राप्त होता है। मीथेन को जब ऑक्सीजन के साथ में दहन करेंगे तब कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण होता है। अब कार्बन डाइऑक्साइड एक रंगहीन गंधहीन गैस है जो जल में अल्पविलेयता, अल्पविलेयता जिसमें जैव रासायनिक भू रासायनिक महत्व को बढ़ाती है। यह जल के साथ में कार्बोनिक अम्ल भी बनाती है। कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में 0.03% पाई जाती है, जो पेड़ पौधों के लिए यह प्रकाश संश्लेषण के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड उपयोग की जाती है, जिससे वो अपना रासायनिक परिवर्तन के द्वारा अपना भोजन बना सकते हैं। द्रवित CO2 का प्रसार शीघ्रता से होने के कारण कार्बन डाइऑक्साइड शुष्क बर्फ के रूप में भी पाया जाता है। यह वायु से भारी तथा दहन में सहायक नहीं होने के कारण इसका उपयोग अग्निशामक यंत्रों में भी किया जाता है और CO2 का उपयोग वृद्ध मात्रा में यूरिया के निर्माण में भी किया जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड अणु में कार्बन परमाणु में sp संकरण होता है। ऑक्सीजन के दो पी कक्षकों के साथ अतिव्यापन करके दो सिग्मा बंध बनाता है, जबकि कार्बन परमाणु के शेष इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के साथ पी पाई पी पाई बंध बनाते हैं। इसकी आकृति रेखीय होती है और यह अनुनाद संरचना प्रदर्शित करता है। इसमें दोनों कार्बन ऑक्सीजन की लंबाई एक समान अर्थात 115 पिकोमीटर होती है। कार्बन डाइऑक्साइड की प्रकृति संरचना को हम इस प्रकार से भी प्रदर्शित कर सकते हैं, जिस तरह से आप देख सकते हैं। अब हम कार्बन मोनोऑक्साइड का अध्ययन करते हैं, इसको किस तरह से बनाया जा सकता है। कार्बन के साथ ऑक्सीजन अथवा वायु की सीमित मात्रा के साथ सीधे ऑक्सीकरण पर कार्बन मोनोऑक्साइड प्राप्त होता है। जैसे कार्बन की सीमित ऑक्सीजन मात्रा, कार्बन के साथ सीमित ऑक्सीजन की मात्रा लेने पर, इसको गर्म करने पर हमारा कार्बन मोनोऑक्साइड प्राप्त होता है।
उसी तरह सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल और फॉर्मिक अम्ल का निर्जलीकरण करने पर भी सूक्ष्म मात्रा में कार्बन मोनोऑक्साइड प्राप्त होता है। जैसे फॉर्मिक अम्ल H C double O H, इस पर हम सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four और तीन सौ तिहत्तर केल्विन तापमान पर लेते हैं, तब हमारा सूक्ष्म मात्रा में कार्बन मोनोऑक्साइड और जल के अणु प्राप्त होता है। औद्योगिक रूप से कोक पर भाप प्रवाहित करके भी बनाया जा सकता है। जैसे कार्बन पर अगर हम भाप प्रवाहित करें, कार्बन पर यदि हम भाप प्रवाहित करें, स्टीम करें इसको भाप के साथ में, तब हमारा CO carbon monoxide plus hydrogen gas मिलती है। ये पूर्ण रूप से इन दोनों को हम water gas, water gas, water gas कहते हैं। यदि भाप के साथ, भाप के साथ वायु का प्रयोग होता है, वायु का प्रयोग किया जाता है, तो हमारा प्रोड्यूसर गैस, प्रोड्यूसर गैस मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस एन टू, इसको हम प्रोड्यूसर गैस बोलते हैं, प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। तो इस प्रकार हम इतनी रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा कार्बन मोनोऑक्साइड को बनाया जा सकता है। वाटर गैस कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन एवं प्रोड्यूसर गैस कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन, ये हमारे महत्वपूर्ण औद्योगिक ईंधन होते हैं। इसके दहन पर अत्यधिक ऊष्मा निकलती है। कार्बन मोनोऑक्साइड जल में अविलेय है, यह रंगहीन जिसका कोई रंग नहीं होता और गंधहीन जिसकी कोई गंध नहीं होती, यह गैस है। यह धातुओं के साथ कार्बोनिल यौगिक बनाती है। कार्बन मोनोऑक्साइड की विषैली प्रकृति होने के कारण शरीर के रक्त में उपस्थित लाल रक्त कणिका के साथ मिलकर ऑक्सीजन प्रवाह को रोकती है और इसके परिणाम स्वरूप व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। कार्बन के उपयोग के बारे में अध्ययन करेंगे। कार्बन के उपयोग, जैसा आप सब जानते हैं, ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होने के कारण इसका उपयोग बैटरी के इलेक्ट्रोड बनाने में किया जाता है। सक्रिय चारकोल का उपयोग जहरीली गैस के अवशोषण में और कार्बनिक विलायक की अशुद्धियों में किया जाता है। कार्बन ब्लैक का उपयोग कृष्णरंजक बनाने में तथा वाहनों के टायरों में उपयोग किया जाता है। हीरा, हीरा एक मूल्यवान पत्थर है जिसका उपयोग आभूषण बनाने में किया जाता है और हीरे को हम शुद्धता की माप कैरेट से करते हैं, अर्थात एक कैरेट बराबर 200 ग्राम होता है। अब हम सिलिकॉन और उसके यौगिकों का अध्ययन करेंगे। यह कार्ब सिलिकॉन का बहुलक होता है, जिसमें R two S I O two की पुनरावृत्ति होती रहती है। जब 573 डिग्री तापमान पर मेथिल क्लोराइड को कॉपर की उपस्थिति में सिलिकॉन के साथ में अभिक्रिया करते हैं, तब मेथिल क्लोरिसेंस तथा डाईमेथिल क्लोरोसिमेंस का निर्माण होता है तथा इसके उपरांत जल अपघटन पर संघनन बहुलक का श्रृंखला का निर्माण होता है। अब इसमें हम देखेंगे कि मेथिल क्लोराइड को सिलिकॉन के साथ में कॉपर की उपस्थिति में 573 डिग्री तापमान पर जब हम अभिक्रिया कराते हैं तो हमारा डाइक्लोरोसिलेन का निर्माण होता है। यह डाइक्लोरोसिलेन को जब हम संघनन करते हैं तो संघनन के द्वारा सिलिकॉन का बहुलक का निर्माण किया जाता है। तो बहुलक हम सिलिकॉन का बना सकते हैं डाइक्लोरोसिलेन के बहुलीकरण से। कार्बन सिलिकॉन का बहुलक होता है, इसमें हम बहुलीकरण करते हैं तो जब सिलिकॉन का बहुलीकरण किया जाता है तब जल के अणुओं का, सिलिकॉन के अणुओं से जल के अणुओं का निष्कासन होता है और बहुलीकरण की क्रिया से सिलिकॉन का पॉलीमराइजेशन मतलब बहुलीकरण हो जाता है। तो हमें इससे कई यूनिट बहुलीकरण में प्राप्त होती है। अब हम सिलिकॉन का अगला यौगिक सिलिकेट के बारे में अध्ययन करेंगे। सिलिकेट प्रकृति में बड़ी मात्रा में खनिजों के रूप में पाया जाता है, जिनमें से कुछ प्रमुख खनिज हैं फेल्डस्पार, जिओलाइट और एबेस्टस। सिलिकॉन परमाणु चार ऑक्सीजन परमाणु के साथ चतुष्फलकीय बंध के रूप में जुड़ा रहता है। यह त्रिविम इकाई में उपस्थित होता है। जब सिलिकेट आयन इकाई आपस में मिलती है तो श्रृंखलित वलय का निर्माण करती है, जो त्रिविम संरचना वाली पाई जाती है। सिलिकेट संरचना ऋणात्मक से धनात्मक धातु आयन द्वारा उदासीन होती है। यदि चारों कोनों अन्य चतुष्फलकीय इकाई के साथ साजित होती है तो त्रिविम जालक का निर्माण होता है। मनुष्य द्वारा निर्मित दो महत्वपूर्ण सिलिकेट होते हैं, जिनका कांच और सीमेंट है। अब हम सिलिकॉन का अगला यौगिक जिओलाइट के बारे में अध्ययन करेंगे। जिओलाइट यदि सिलिकॉन डाइऑक्साइड के त्रिविम जालक में से सिलिकॉन परमाणु एल्यूमिनियम परमाणु द्वारा प्रतिस्थापित होता है तो संपूर्ण संरचना को एल्यूमिनियम सिलिकेट कहते हैं, जिस पर ऋणावेश उत्पन्न होता है। फेल्डस्पार तथा जिओलाइट एक पेट्रो रसायन उद्योग में हाइड्रोकार्बन के भंजन समावीकरण में उपयोग होता है। यह उत्प्रेरक के रूप में भी उपयोग होता है।
जियोलाइट का उपयोग कठोर जल को मृदुकरण करने के काम भी आता है तथा विनिमय रेजिन बनाने में भी उपयोग होता है। तो बच्चों, आज हमने P-BLOCK के तत्व के बारे में अध्ययन किया। P-BLOCK में बोरोन परिवार और कार्बन परिवार का अध्ययन किया, जिसमें से उनकी भौतिक प्रकृति, रासायनिक प्रकृति और उनके कुछ महत्वपूर्ण यौगिकों के बारे में अध्ययन किया। अब हमने जिस अध्याय के बारे में पढ़ा उससे संबंधित कुछ प्रश्नों का अध्ययन करेंगे, जैसे ग्रेफाइट का उपयोग शुष्क स्नेहक के रूप में क्यों होता है, ये जो प्रश्न है आपको सॉल्व करना है। दूसरा प्रश्न है, हीरा का उपयोग अपघर्षण के रूप में क्यों किया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, आयनन ऊर्जा समूह में ऊपर से नीचे आने पर घटती है, ऐसा क्यों होता है। अगला प्रश्न है, हीरा विद्युत का कुचालक होता है लेकिन ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है, ऐसा क्यों?